तो नमस्कार दर्शको मैं हूं हीरेन आपका डाइमंड और जूरी एक्सपर्ट आज हम बात करने जा रहे हैं मैंन्स डाइमंड बैंड के बारे में जिसे हम आज शिप करने जा रहे हैं कैरला तो इसकी कुछ खास चीजे हैं जैसे कि उन्हें हमारे क्लाइन को इसे लो बजट में चाहिए था लो वेट में चाहिए था टू टोन में चाहिए था और lap-grown diamond में बनकर इसे तयार करना था और इस band की width उन्हें चाहिए थी 5 mm तो ये सारी की सारी चीज़े उन्हें जिस तरह चाहिए थी उस तरह हमने ये ring बनाई है उनके budget में हमें natural diamond नहीं मिल रहा था इसलिए उन्होंने lap-grown diamond चूना था तो ये जो center का जो diamond है वो है 30 cent का E color और VVS2 grade का diamond ये हमने markets में जाकर हर एक diamond को inspect करके और जो best diamond हमें लगा जिस diamond का अच्छा spread था वो diamond हमने चूज करके उन्हें उसका certificate, photos, videos शेर किये उनके साथ में और वो diamond चुनने के बाद उन्होंने एक reference के तोर पे हमें image दी थी उसके basis पर हमने एक CAD तयार किया और CAD तयार करने के बाद में ये पूरी ring तयार हुई है ये ring बनी है 60,000 रुपीज से कम दाम में अब इसमें main problem ये था कि उनका जो ring size था वो 28 था यानि उसमें काफी सारा अगर normal ये solid gold में अगर बनाते तो कम से कम 10-12 ग्राम का gold जाता तो उनका budget के बाहर चला जाता इसलिए उन्होंने चुना था कि भई इसे low weight में बनाना है तो अगर आप देखोगे तो अंदर के side से उन्होंने इसे hollow रखवाया था और इसी करण से हम उनके budget में ये ring बना सके ये ring की specification देखे तो ये 5 ग्राम से कम gold में बनी है 18 karat two tone है इसमें आप अगर देखोगे तो rose gold और white gold ये ये दोनों का combination है और ये 30 cent का EVV2 का lab-grown diamond है तो अगर आप भी ऐसे ही कोई जुल्री कस्टमाइज करवाना चाहते हैं आपके budget में बनवाना चाहते हैं तो आप भी हमारा संपर्क कर सकते हैं आप हमें requirement के बारे में जानेंगे एक छोटी सी फील लेंगे हम 730 रूपीज की और हम आपको guide करेंगे कि कैसे आपके budget में बहतरीन प्रॉड़क्त हम आपको दे सकते हैं धन्यवाद